तो इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं अगर हम बात करें से सीजियल 2021 के एक्जाम के तो उसमें आप देखें होंगे कि बहुत सारे कोर्शन्स हर एक सिफ्ट में पूछा गया था अमेंडमेंट से ठीक है तो expected आप कर सकते हैं मतलब expect आप करेंगे कि 2022 के एक्जाम में भी इस टॉपिक से questions आपके रहने वाले हैं ठीक है तो सारे important questions है याद कर जाना है आपको तो चलिए start करते हैं हम लोग इस session को सबसे पहला question है कि who's leadership was the 42nd Amendment Act passed ठीक है 42 संसोधन अधिनियम किसके नेतरित्व में पारित किया गया था सबका answer भी आ चुका है इंद्रा गांधी होगा यहाँ पर correct answer ठीक है Next है By the 42nd Amendment in 1976 As introduced by the DAS The chapter on the fundamental duties of citizens Was incorporated into the constitution ठीक है 1976 में 42 संसोधन द्वारा जैसा की DAS द्वारा पेश किया गया था नागरिकों के मौलिक करतव्यों पर अधियाय को समिधान में सामिल किया गया था ठीक है तो यहाँ होगा स्वर्ण सिंग कमीटी ठीक है Introduced by the स्वर्ण सिंग कमीटी यह कोर्शन पहुत बार पुछा गया है ठीक है Next है Which of the following was included by the Constitution 86th Amendment Act 2002 नेमिलिकित में से किसे सम्विधान 86 स्वर्ण संसोधन अधिनियम 2002 द्वारा सामिल किया गया था तो किसे सामिल किया गया था तो Elementary Education as a Fundamental Right को सामिल किया गया था Next है The 42nd Amendment of the Constitution of India was passed in the year dash तो 42 जो amendment हुआ था वो passed कब हुआ था किस year में हुआ था तो Right answer होगा आपका 1976 Next है Which Amendment Act 2017 of the Constitution contains the provision necessary for the GST regime संविधान के किस संसोधन अधिनियम 2007 में GST व्यवस्था के लिए आवस्चक प्रवधान सामिल है तो क्या होगा यहां पर Right answer 101 यहां पर होगा Correct answer Next है Which of the following articles of the Indian Constitution had been amended by the Second Amendment Act 1952 भारतिय संविधान के निम्न लिखित में से किस अनुछेद को दित्य संसोधन अधिनियम 1952 द्वारा संसोधित किया गया था तो Article 81 को संसोधित किया गया था Next question है The Constitution 100th Amendment Act 2015 is related to संविधान के एक सौवा संसोधन अधिनियम 2015-10 से संबंदित है किस संबंदित है ठीक है 100th Amendment तो Right answer क्या होगा Mutual transfer of certain territories between India and Bangladesh होगा यहाँ पर Right answer ठीक है Next है The provision of amendment of constitution in the constitution of India was adopted from the constitution of DASH तो भारत के संविधान में संसोधन के प्रवधान को DASH के संविधान से अपनाया गया था किस देश के संविधान से अपनाया गया था तो South Africa के संविधान से अपनाया गया था Next है भारत के संविधान के 69 वे संसोधन अधिनियम के अनुसार निम्न लिखित में से किस वर्ष में दिल्ली को राष्ट्रिय राष्धानी छेतर घोसित किया गया था तो कब किया गया था 1991 में किया गया था ठीक है 1988 के 61 संविधानिक संसोधन अधिनियम में अधिनियम ने मतदान की आयू को 10 वर्ष से घटा कर 18 वर्ष कर दिया तो आप जानते हैं 21 वर्ष से घटा कर 18 वर्ष कर दिया गया नेक्स्ट है विच आप दा फॉलिंग अमेंडमेंट्मेंट्स अफ दा कॉंस्टिचुशन अफ इंडिया एड़ेड अ न्यू फंडामेंटल ड्यूटी अंडर आर्टिकल 51 ए भारत के सम्विधान के निमने लिखित में से किस संसोधन ने अनुछेद 51 के तहट एक नया मौलिक करता वे जोड़ा तो किस में जोड़ा 86th Amendment Act 2002 86th Amendment Act 2002 में यह हुआ था अड़ेड किया गया था New Fundamental Duties Next है Who among the falling president of India gave assent to the 100th Amendment of the Constitution of India भारत के निमने लिखित राश्पतियों में से किस ने भारत के सम्विधान के 100वे संसोधन को सुकृति दी थी तो वो थे उस वक्त परनव मुखरजी ठीक है तो परनव मुखरजी होगा right answer Next है Which of the following amendments of the Constitution of India gave the status of state to Goa भारत के सम्विधान के निमने लिखित में से किस संसोधन ने Goa को राज का दर्जा दिया Goa को राज का दर्जा दिया किस संसोधन ने में तो 56 होगा यहाँ पर right answer 56 amendments Next है An amendment to the Hindu Session Act 1956 was passed in the year dash Okay Hindu उत्रादिकार अधिनियम 1956 में संसोधन वर्स dash में पारित किया गया था कब पारित किया गया था तो 2005 में पारित किया गया था Okay Next है The Dash Constitutional Amendment Act gave constitutional status to Panchayati Raj Session इस्टम पैंचायती राज इंस्टिचूशन ओके तो Dash संविधान संसोधन अधिनियम ने पंचायती राज संस्थाओं को संविधानिक दर्जा दिया तो कैवे constitutional amendment में तो 73rd होगा यहाँ पर right answer The Dash Amendment of the Constitution of India in which is the Gram Sabha as the foundation of the Panchayat Raj सिस्टम to perform function and power interested to it by the state legislature तो ये कैवा amendment था भारत के संविधान के डैस संसोधन में राज विधान सभाव द्वरा सौपे गए कार्यों और सक्तियों को पूरा करने के लिए पंचायत राज परनाली की नीव के रूप में ग्राम सभा को परिकल्पना की गई तो 73rd होगा यहाँ पर राइट एंसर ठीक है नेक्स कोर्सन है तो भारत के संविधान में एक नया भाग डैस जोड़ा गया किस आपको किस में तो 9A होगा राइट एंसर पार्ट 9A यह हुआ था 74th Amendment Act 1992 में तो यूनियन लिस्ट में इसको सामिल किया गया है ना भारत के संविधान में किस संसोधन ने सेवाओं पर कर नामक संग सूची में एक नया विसे जो रहा वो जो रहा 88th में ठीक है 88th Amendment में भारत के संविधान में किस संसोधन द्वारा जोरी गई थी किस संसोधन द्वारा जोरी गई थी दस्वी अनुसूची तो 52nd Amendment में ठीक है नेक्स्ट है तो यहां पर क्या होगा राइथ एंसर 1957 ठीक है डाइस आफ देस्ट स्टोचिवूशन दिऊल स्टिप्विध देस्ट गेड़ही संसोधन पर किया से संबन्दीथ है तो अमैप्रमेंट से संबन्दीथ कौन सा आइकल है आइकल 368 तो 1978 में सम्विधान के डैस ने मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ती के अधिकार को हटा दिया अब ये fundamental rights नहीं रहा ये किस amendment में किया गया तो 44th amendment act में किया गया था ठीक है 44th amendment act 1978 next question is भारत के सम्विधान के किस संसोधन ने सम्विधान के पहली अनुसूची में संसोधन करके गोवा, दमन और दीव को भारत के आटवे केदर सासित परदेश के रूप में सामिल किया तो 12th होगा यहाँ पर right answer 12th amendment next question है through the 42nd amendment which of the following was inserted in the Indian constitution 42nd संसोधन के मार्धियम से नेमन लिकित में से किसे भारतिय सम्विधान में जोड़ा गया था किसे जोड़ा गया था भारतिय सम्विधान में तो यहाँ होगा डिरेक्टिव प्रिंस्पल्स ठीक है next question है which of the following constitutional amendment incorporated दादर, नागर और हवेली in the union of India as a union territory नेमन लिकित में से किस सम्विधानिक संसोधन ने दादरा, नागर और हवेली को भारतिय संग में केंद्र सासित परदेश के रूप में सामिल किया 10th होगा यहाँ पर right answer next है which constitutional amendment act included fundamental duties in the Indian constitution किस सम्विधानिक संसोधन अधिनियम में भारतिय सम्विधान में मौलिक कर्तवों को सामिल किया गया था किस सम्विधान में किया गया था तो 42nd amendment act होगा यहाँ पर right answer which of the following constitutional amendment act amended Bodo, दोगरी, मैथली and संताली were added in the 8th schedule निमलिकित में से कौन सा सम्विधान संसोधन अधिनियम संसोधित, Bodo, दोगरी, मैथली और संताली को 8th वी अनसूची में जोड़ा गया था तो यह होगा आपका 92nd amendment act 2003 अब कुछ और important amendment से उसको आप देख लीजे अब यह से की 104th amendment act 2020 इसमें क्या है? इसमें हुआ लोक, सभा और राज्यों की विधान सभाओं में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के लिए सीटों की समाप्ती की समय सीमा जो है 70 वर्ष से बढ़ा कर 80 वर्ष कर दिया गया है ठीक है? पहले 70 years था उसको बढ़ा कर कितना कर दिया गया? 80 years कर दिया गया लोक, सभा और राज, सभा, विधान सभाओं में अनुसूचित जन समुदाए के लिए आरक्षी सीटों को हटा दिया गया ओके? रिमूव कर दिया गया रिजर्ब सीट्स को जो होता था आपको एंगलो इंडियन कम्यूटी के लिए ठीक है? उसको हटा दिया गया नेक्स्ट है 102nd Amendment Act 2018 इसमें क्या है? इसमें है Constitutional Status was Granted to National Commission for Backward Classes जो राश्ट्रिये पिछरा वर्ग आयोग को समयधानिक दरजा दिया गया राश्ट्रियाने की राश्ट्रिये पिछरा वर्ग आयोग को समयधानिक दरजा दिया गया यह 102nd Amendment Act में हुआ 92nd Amendment Act 2003 में क्या हुआ? बोडो, दोगरी, मैथली, और संथाली were added in the 8th schedule ठीक है? टोटल ओफिसल लेंगवेज जो है वो 18 से बढ़ कर 22 हो गया ठीक है? यह हुआ आपका 92nd Amendment Act में नेक्स है 86th Amendment Act 2002 इसमें क्या हुआ? इसमें हुआ Elementary education was made a fundamental right free and compulsory education to children between 6 to 14 years ठीक है? प्रात्मिक सिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया 6 से 14 वर्ष के बच्चों को मुफ्त और अनिवारे सिक्षा दिया गया दिना है यह है 86th Amendment Act 2002 में हुआ था यह सब 73rd Amendment Act 1992 में क्या हुआ? पंचायती राज इंस्टिशूशन वे इर गीवन constitutional status जो पंचायती राज संस्था हो था उसको संवेधानिक दरजा दिया गया तो यह जो है यह सारे important रहे questions और expected questions आपका amendment topics related और मुझे उमीद है कि इस topic से आपके exam में questions आएगा और इस video से भी questions आपके रहने की पूरी-पूरी संभावना है ठीक है? बाकी आप जानते हैं कि SAC Crackers चैनल पे अभी जितना भी video बन रहा है एक दो week से वो सब आपके SAC CGL 2022 के exam point of view से important है और आप जो वीडियो नहीं देखें उसको आप playlist में जाकर ये जो आपका ब्रह्मास्तर स्रीज है static gk and current affairs का इसमें सारे वीडियो जो है इसी में आपको डाल दिये गए है जो ब्रह्मास्तर स्रीज है टोटल अभी 39 वीडियो है इस वीडियो को डालने के बार टोटल 40 वीडियो हो जाएगा तो यह 40 का 40 वीडियो जो है आपके exam के लिए बहुत ज़्यादा important है तो इसको आप देख लेंगे ठीक है यहाँ home हो गया videos हो गया sorts live और यहाँ होगा आपका playlist वहीं पर आप देखेंगे और इस पर click करेंगे तो 2022 exam के लिए आपको सारे important videos मिल जाएंगे तो उमीद है कि यह session आपके लिए useful रहा होगा तो मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए जो है all the best